जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि अपने इस वीडियो सीरीज़ में हमने एक नया सेगमेंट ऐड किया है जिसमें हम लोग जो कॉमनली यूज्ड दवाइयाँ हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं, उसके डिटेल्स के बारे में हम जो उससे रिलेटेड जानकारियाँ हैं वो शेयर करते हैं। तो आज के अपने सेगमेंट में हम एक ऐसे दवाई के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है, लेकिन बावजूद उसके ये थोड़ा नेग्लेक्टेड है। एक्चुअली लोग इसकी इम्पोर्टेंस ज़्यादा समझते नहीं हैं और इसके इस्तेमाल से हम कई सारी क्रिटिकलिटीज़ को बचा सकते हैं। आज हम बात करेंगे electral सैशे के बारे में। एग्जैक्टली electral सैशे जानते सभी लोग हैं ऑलमोस्ट। ये एक ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट्स का कॉम्पोजिशन होता है और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे कई सारी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको ठीक करने में, लेकिन कई बार इसका जो इम्पोर्टेंस है वो थोड़ा सा लोग नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो आज हम इसी electral सैशे के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी कर ले ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो। तो आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो जो electral सैशे होता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ये ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट्स का कॉम्पोजिशन होता है जो कि हमारे शरीर में वाटर और इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो कि यूजुअली डिहाइड्रेशन के दौरान डिसबैलेंस हो जाता है, तो उसके दौरान इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसका जो प्राइस रेंज होता है, करीब एक पैकेट जो इसका आता है, एक सैशे जो आता है करीब 20 रुपये का आता है। जो electral सैशे होता है इसको ओरली लिया जाता है और ये रिहाइड्रेशन और सॉल्ट्स का कॉम्पोजिशन होता है, मतलब कि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट सॉल्ट्स होते हैं जिनका कॉम्पोजिशन होता है, बेसिकली शुगर एंड सॉल्ट का कॉम्पोजिशन होता है। हमारे कई बार क्या होता है कि उल्टी दस्त के दौरान, वॉमिटिंग, डायरिया ऐसी कंडीशंस के दौरान बहुत ज़्यादा वाटर लॉस हो जाता है, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोलाइट लॉस हो जाता है। साथ ही साथ कई बार लंबी बीमारी के बाद या नॉर्मल अगर फीवर भी होता है उसमें भी हमारा इलेक्ट्रोलाइट लॉस होता है। साथ ही साथ और भी कई सारी कंडीशंस होते हैं लाइक मेटाबॉलिक एसिडोसिस में इसको एज अ ट्रीटमेंट भी यूज़ किया जाता है। उसके अलावा किसी और तरीके के एक्सर्शंस हैं या एक्सरसाइज है या गर्मी का मौसम है, इन सारी कंडीशन में हम इलेक्ट्रोलाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ये हमारे जो इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हुआ है या फिर डिहाइड्रेशन हुआ है उसको ठीक करने में, उसको रिस्टोर करने में मदद करता है। इसका एक गिवन कॉम्पोजिशन है जो कि WHO के द्वारा दिया गया है और उसी के हिसाब से इस सैशे को, इस दवाई को, इस electral को प्रिपेयर किया जाता है। अच्छा, इसका इस्तेमाल बच्चों में भी किया जाता है और बड़ों में भी, मतलब बच्चों में और एडल्ट्स में दोनों में इजीली किया जाता है, बुज़ुर्गों में भी, मतलब हर एज में इसका इस्तेमाल सेफली कर सकते हैं। होता क्या है कि कई बार जैसे कि मैंने बताया वॉमिटिंग या डायरिया होता है और हम ध्यान नहीं देते हैं और काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रोलाइट लॉस हो जाता है। तो क्या होता है कि इलेक्ट्रोलाइट जो हमारे लॉस हुए हैं, वाटर बैलेंस जो लॉस हुआ है, उससे कई सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं जो कि डायरेक्टली हमारे मसल को अफेक्ट कर सकते हैं, हमारे हार्ट को अफेक्ट कर सकते हैं और हमारे बाकी हमारे शरीर के पार्ट्स को अफेक्ट कर सकते हैं, जिसकी वजह से कई बार हॉस्पिटलाइजेशन जैसी नौबत आ जाती है। लेकिन अगर हम जैसे कि एक दो एपिसोड्स होने के बाद ही अगर इसका इस्तेमाल कर लेते हैं, इसका इस्तेमाल बिल्कुल सेफ़ होता है एक्चुअली, तो कई सारी प्रॉब्लम से हम बच सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि इसके जो मेन बेनिफिट्स हैं वो क्या क्या हैं, इसके इस्तेमाल से क्या क्या बेनिफिट्स हमें मिलते हैं। सबसे पहले इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बात करते हैं कि ये इंपॉर्टेंट शुगर एंड सॉल्ट्स का कॉम्पोजिशन होता है। तो इसमें कई सारे जो इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रोलाइट्स जैसे कि सोडियम है, पोटेशियम है, बाइकार्बोनेट्स हैं, क्लोराइड है, इन सब का ये कॉम्पोजिशन होता है। अच्छा, इन इलेक्ट्रोलाइट के लिए मैंने एक अपना अलग वीडियो बनाया जिसको आप देखकर ये जान सकते हैं कि इलेक्ट्रोलाइट्स की इंपॉर्टेंस क्या होती है। तो आप मेरा वो वीडियो ज़रूर देखिए, उसको ज़रूर रेफर करें। तो अब ये सारे जो इसकी कॉम्पोजिशन है उसके हिसाब से ये बेनिफिट्स भी प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि जो सोडियम क्लोराइड है वो हमारे शरीर में वाटर बैलेंस को मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है इसकी। उसके अलावा एसिड बेस बैलेंस को मेंटेन करने में हेल्प करता है, वाटर डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है उसको मेंटेन करता है, हार्ट और नर्व को डायरेक्टली अफेक्ट करता है, मसल्स को अफेक्ट करता है। तो डिहाइड्रेशन में सारी प्रॉब्लम्स कॉज हो सकती हैं, सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो ये सारी जो नर्व, हार्ट या फिर एसिड बेस बैलेंस है या फिर वाटर बैलेंस डिस्ट्रीब्यूशन है, ये सारी चीज़ों को मेंटेन करता है और ये सारी चीज़ों को मेंटेन करता है, रिस्टोर करता है, जिसकी वजह से जो बॉडी की नॉर्मल फंक्शनिंग है वो मेंटेन रहती है। इसमें पोटेशियम होता है जो कि हमारी एड्रिनल्स के लिए, हमारे किडनी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको बहुत ज़्यादा अच्छे से सपोर्ट करता है। साथ ही साथ क्योंकि इसमें डेक्सट्रोज अनहाइड्रोज होता है जो कि प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ डेक्सट्रोज होता है, तो ये हमारी एनर्जी लेवल को भी बूस्ट करता है। उसके अलावा अगर हीट स्ट्रोक हो जाता है या फिर एक्सरसाइज करने के बाद बहुत ज़्यादा वाटर लॉस हो जाता है, इन सारी कंडीशन में भी ये हेल्प करता है और जो शरीर की इलेक्ट्रोलाइट और वाटर का लॉस हुआ था उसको ठीक करता है, उसको रिस्टोर करता है। तो ओवरऑल जो हमारे शरीर में वाटर और इलेक्ट्रोलाइट का इम्बैलेंस किसी भी कारण से हुआ होता है उसको ये मेंटेन करता है, रिस्टोर करता है और फर्दर ये अब्जॉर्प्शन भी इंक्रीज़ करता है। तो इस तरह से ये हमारे शरीर के लिए डिहाइड्रेशन से बचने के लिए एक बहुत ही अच्छा थेरेपी है, बहुत ही अच्छा सोल्यूशन है। तो इसका इम्पोर्टेंस हमने अभी जो डिस्कस किया इसको हमें नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका एज सच कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन जो भी प्रॉब्लम हो सकती है इसके बारे में वही हम डिस्कस करेंगे। तो इसलिए इसका इस्तेमाल जब भी ज़रूरत पड़ती है हमें करना चाहिए। इवन जो गर्म मौसम होता है, गर्मियों का मौसम होता है, उसमें भी इन बिटवीन हम इसको यूज़ कर सकते हैं, एज सच कोई प्रॉब्लम कॉज नहीं करता है। तो अब बात करते हैं कि इसका इस्तेमाल किया कैसे जाता है और किन सावधानियों का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो इसको इस्तेमाल करने के लिए तो सबसे पहले उस जो सैशे है उसी पे इंस्ट्रक्शन दिया होता है कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है। बेसिकली इसका जो एक सैशे होता है उसको 1 लीटर पानी में डिज़ोल्व करके, मतलब कि घोल के अच्छे से इसका इस्तेमाल डायरेक्टली हम कर सकते हैं, डायरेक्टली हम इसको पी सकते हैं। अब ध्यान क्या रखना है कि जो पानी हम इस्तेमाल करते हैं वो गंदा नहीं होना चाहिए, हम जो नॉर्मल अच्छा जो पीने का साफ़ पानी होता है उसी को इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप किसी ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे आप कंफर्म नहीं हैं कि पानी कैसा है, तो पानी को आप बॉईल कर लीजिए, बॉईल करके ठंडा कर लीजिए और उसके बाद इसको घोल के फिर इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ ये कि जितना पानी उसमें दिया हुआ है, इंस्ट्रक्शन में आपको दिया है, उतने ही पानी में इसको डिज़ोल्व करना चाहिए। कम पानी में अगर आप डिज़ोल्व करते हैं तो वो फर्दर आपकी प्रॉब्लम को बढ़ा सकता है, डायरिया जैसी कंडीशन की प्रॉब्लम को और वर्स कर सकता है। तो ये हमेशा ध्यान रखना कि जितना अमाउंट ऑफ वाटर दिया है, जितनी क्वांटिटी ऑफ वाटर को उसमें ऐड करने के लिए कहा गया है उतना ही करें, उससे कम नहीं करें। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि जैसा कि मैंने बताया कि Electral जो होता है ये यूजली 1 लीटर पानी में हम डिज़ोल्व करते हैं। तो यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस कंटेंट को, इस सैशे को, Electral का जो पाउडर है उसको सिर्फ पानी में ही डिज़ोल्व करना होता है। इसको आप दूध में या सूप में या दाल में या किसी और चीज़ में इसको बिल्कुल भी नहीं डिज़ोल्व करें। एंड साथ ही साथ इसमें एक्स्ट्रा नमक या फिर एक्स्ट्रा चीनी ऐड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जैसा स्वाद होता है उसी के हिसाब से ही पीना होता है, वही आपको बेनिफिट प्रोवाइड करता है। इसमें जितनी ज़रूरत है शुगर एंड सॉल्ट की और पानी की, वो उसी हिसाब से ही इस कॉम्पोजिशन को तैयार किया गया है, तो उसी हिसाब से एज़ पर इंस्ट्रक्शन ही इसका इस्तेमाल करें। अच्छा, आप इस्तेमाल इसका करते हो उसके बाद भी अगर कंडीशन आपकी ठीक नहीं होती है तो हमें लंबे समय तक का इंतज़ार नहीं करना होता है। कोई भी प्रॉब्लम है किसी भी तरीके की, चाहे वो उल्टी है, डायरिया है या हीट स्ट्रोक है या फिर वाटर लॉस की प्रॉब्लम आप फील कर रहे हैं, ऐसी कोई भी दिक्कत हो रही है, अगर उसकी वर्सनिंग हो रही है तो आप लंबे समय के लिए बिल्कुल वेट नहीं कीजिए, अपने डॉक्टर को तुरंत संपर्क कीजिए। साथ ही साथ अगर पहले से आपको किडनी की प्रॉब्लम है या फिर हाइपरटेंशन जैसी दिक्कत है, डायबिटीज़ है या कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम है तो इस दवाई को लेते हुए थोड़ा सा आप ध्यान रखिए और अपने डॉक्टर को इसके बारे में ज़रूर इन्फॉर्म कीजिए। तो आज के अपने इस वीडियो में हमने डिस्कस किया Electral सैशे के बारे में, जो कि ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट्स का कॉम्पोजिशन होता है। और उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, ये आपकी नॉलेज भी बढ़ाएगा, साथ ही साथ आपकी मदद भी करेगा। उसके अलावा भी अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं या फिर किसी भी तरीके का कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और खुश रहिए। धन्यवाद।